आज मैं आपको इस वीडियो में hormone related tumors के बारे मैं बताने जा रही हूँ मैं डॉक्टर मुक्तबक्षी हूँ मैं यहाँ मनीपाल हॉस्पिरल गाजियाबाद में as surgical endocrinology and in oncology मैं हूँ काम करती हूँ hormone related tumors hormones आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं वो क्या चीज होती है बहुत सारे लोग यह हमेशा पूछते हैं हम लोगों से कि hormone से समद्दित बिमारियां क्या होती है hormones एक तरह के छोटे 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 molecules हैं जो कि आपको और आपके देली की दिन चर्या के लिए बहुत important होते हैं आपके body के जितने functions हैं जितने कार रहे हैं वो सब hormones के द्वारा ही possible हो पाते हैं पर यह छोटे-छोटे molecules कुछ glands होते हैं शरीड में जो कि इनको सिक्रीट करते हैं और जो कि आपके blood में जाके दूसरे organs के उपर या दूसरी जगों पर जाके उनके उपर action करते हैं कुछ receptors होते हैं जिनके उपर जाके वो लॉक कर देते हैं उनको और एक यह की और लॉक के जैसा है जब वो उन्न receptors पे लॉक करते हैं तो एक तरह से और गन्स का function या उनका metabolic जो वर्क है वो स्टार्ट हो जाता है तो इस तरह से hormones शरीर में काम करते हैं Cancers अधिकतर बहुत लोग जानते हैं आजकल Cancer क्या होता है क्या नहीं होता Tumors क्या होते हैं यह भी आप जानते हैं पर कुछ hormone related tumors होते हैं hormone related tumors मतलब कि वो tumors जिनके उपर इस तरह के receptors होते हैं कि उनके उपर वो hormones जाके act करें और उनके जो function है उसको activate करें या उन cells को और फैलने के लिए तयार करें जब बहुत सारे cells फैलना शुरू होते हैं जब उनका proliferation शुरू होता है या उनमें cancer के जैसे development होने लगता है तो वो multiply बहुत rapidly होते हैं उनके fast rapid multiplication के दौरान उनमें बहुत सारे cells में कुछ बदलाव होते हैं जिनने हम mutations कहते हैं जब यह mutations होने लगते हैं तो एक तरह से वो genetically या hereditary type of cancers न बदल सकते हैं और वो आपके दूसरे next generations को भी pass on हो सकते हैं इस तरह के tumors generally reproductive system के साथ बहुत जुड़े रहते हैं जैसे कि breast है, thyroid है, ovaries है, endometrium है, prostate है, testis है और sometimes bone के कुछ tumors होते हैं और वो भी hormone related tumors में गिने जाते हैं breast cancer आपके लिए इसका बहुत बड़ा example है जिसमें आप देखते हैं कि बहुत सारे मरीज लोगों के test होते हैं जिनको हम बोलते हैं estrogen receptor and progestron receptor test ERPR status so, यह ERPR क्या है यह breast और दूसरे सब ovaries यह आपको पता है ovaries से कुछ hormones निकलते हैं pituitary gland से कुछ hormones निकलते हैं जो जिनकी वज़े से breast और दूसरे organs भी manipulate होते हैं तो जो उनकी वज़े से estrogen के अगर hyper estrogenemia होता है या estrogen high हो जाता है तो बहुत बार बहुत सारे cancers उससे related माने जाते हैं उसी तरह से the importance जो होती है वो hormone related tumors जानने की यह है कि अगर इस तरह का tumor है जो hormones से manipulated है या जिसमें hormone receptors हैं वो tumors को हम hormonally manipulate कर सकते हैं मतलब उनके treatment में हम उनको कुछ help मिल सकती है कुछ hormone वाली दवाईयों से यह इसका बहुत जरूरी important part है जैसे आपको एक मैंने breast cancer का ही एक example दिया है कि जो breast cancer होता है उसमें ER, PR जिनमें positive है वो वाले tumors के उपर hormones के medicines जो होती है या उस तरह के दवाईयों जो बनती है वो उनको manipulate कर सकती है और उनको रोका जा सकता है पर कुछ ऐसे tumors होते हैं जिनमें यह सब नहीं होता हॉर्मों ER, PR receptors नहीं होते हैं तो इनमें hormones जादा तर वर्क नहीं करते हैं as a treatment क्योंकि उनके लिए receptors काम करने के लिए नहीं है दूसरा important is hormone related tumors का यह होता है कि यह tumors जो जिस जगे से hormone निकल रहा है हो सकता है tumor वहां का ना हो दूसरी जगे पे उसका action आपको पता चल रहा है जिस organ पे जाके वो काम कर रहा है उस organ का action आपको मालुम पढ़ रहा है तो यह इसका दूसरी important चीज है तीसरा इसमें hormone related tumors में यह होता है कि कुछ tumors ectopic hormones produce करते हैं जो मतलब उनको नहीं करना चाहिए उन में से भी वो organs वो वाले hormones produce करने लगते हैं जैसे lung cancer है lung cancer में कुछ tumors होते हैं जो कि कुछ अलग तलग तरीके के hormones produce करते हैं और जिनकी वज़े से शरीर में दूसरे लक्षन दिखाई देते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं paraneoplastic syndrome तो इस तरह की syndrome होतेने से जैसे कि hypercalemia of malignancy है calcium बहुत हाई हो जाता है cancer में paraneoplastic syndrome है उसी तरह hypercoagability है मतलब जो खूंद का थक्का जमने के वह बढ़ जाती है तो वह भी एक तरह का कई बार cancer के साथ जो है वह परaneoplastic syndrome है inappropriate anti-diuretic hormone secretion है कई ऐसे इस तरह के hormones हैं जो अलग तरीके के hormones हैं वह सौर्गन में नहीं होते हैं generally बट जब वह tumors बनते हैं वह tumors इस तरह के hormones को produce करते हैं तो इस तरह से यह important हो जाता है कि hormone related tumors को भी हम उतनी ही importance दें उतनी ही उनके बारे में जानकारी रखें जितनी कि हम दूसरे cancers के बारे में रखते हैं क्योंकि बहुत बार यह मरीज बहुत सारे दूसरे जिस जगे का उनको problem है उसके अलावा आपको हो सकता है वह तरह के मरीज कई दूसरे doctors के पास मिलें कई दूसरी बिमारियों के साथ मिलें और उनका diagnosis इसलिए जो है हो सकता है कि कुछ कारणों से delay हो सकता है बट अगर एक बार उनका सही diagnosis हो जाता है तो उनका treatment संभव है इसलिए important है कि अगर आपको कोई भी लक्षन दिख रहे हैं किसी भी तरीके के लक्षन दिख रहे हैं तो आप अपने लक्षन लएक के सामने आएं पूरी तरह से जहांच कराएं और अपने धीरज को ना खोए because कई बार जो है हो सकता है कि वो बिमारी आपकी उस जगे ना होके किसी और जगे पे हो जो जिसको ढूडने के लिए हमें समय लग सकता है तो मेरी आप सबसे यही request है कि कोई भी अपनी बिमारी को अंदेखा ना करें उसके लक्षन जैसे ही पकड़ में आएं जैसे ही लगे कोई मुझे लक्षन हो रहा है तुरंत डॉक्टर को दिखाएं पूरा इलाज कराएं पूरा उसका evaluation कराएं आधे में ना छोड़ें क्योंकि हो सकता है कि वो बिमारी आपको साल दर साल से चल रही हो और आप उसका अभी तक root जो है अभी उसकी root problem तक नहीं पहुँच पाए है और जैसे सही diagnosis होने पर सही treatment भी उसी तरह से संबब होता है थैंक यू